नमस्कार दोस्तों आप सभी कहार्दिक स्वागत करता हूं मेरे यूटूब चैनल ज्रॉनक एंट पैट में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के 12 सबसे खतननाग डॉक्स के बारे में जिनमें से कुछ डॉक्स तो इतने खतननाग हैं कि भावलू चीते जैसे जानवरों उसे भी असानी से लड़ सकते हैं पैन में से कोई भी डॉक्स ब्रीट पालने से पहले एक बार आप जरूर सोच लीजिएगा दोस्तों दुनिया के सबसे खतननाग डॉक्स ब्रीट का ये पार्ट वन है इसका में दूसरा पार्ट भी बनाने की तयारी कर रहा हूँ क्योंकि दुनिया में साढ़े 350 से भी ज़्यादा कुत्तों की प्रुजातियां पाई जाती हैं जिन में से बहुत सारी प्रुजातियां खतरनाग हैं तो इसलिले उन में से कनी बारा प्र heck क्योंब कर पाना मेरे लिए बहुत ही कठी न हो रहा था इसलिए मैं इसका अगला पार्ट भी बनाने की तयारी कर रहा हूं दोस्तों जो कि मैं बहुत जल्दी यूटूब पे डाल दूँगा अगर आप पार्ट टू देखना चाहते हैं या फिर आपको डॉक्स रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे आगे आने वाली वीडियो के नॉटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को मैं बता देना चाहता हूं कि किसी भी डॉग का विहेवियर पूरी तरह से उसके ओनर और उसके रखरकाओं पर निर्भर करता है वैसे तो कोई भी डॉग ब्रीड सही देखबाल होने पर इंसानों के प्रती बहुत ही लॉयल होती है लेकिन ये खतरनाक तभी होते हैं जब इन्हें गलत तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है और गलत प्रस्छंट दिया जाता है जिसकी होज़े से दूसरों पर अटैक करने की प्रवत्ती इनकी आ जाती है इसलिए दोस्तों आप इन में से ज़्यादा तर डॉक्स को सही ट्रेनिंग दे के अपने घरों में फैमिली डॉक्स की तरह भी रख सकते हैं तो चलिए फिर वीडियो में आगे बढ़ते हुए दुनिया के सबसे खतननाक डॉक्स का काउंटडाउन स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो में एक खास बात ये भी है कि हमने पहले नंबर की पोजीशन पे दो डॉक्स को एक साथ रखा है इसलिए उन दोनों डॉक्स के बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखेगा ताकि आपको पहले नंबर की पोजीशन पे जो दो डॉक्स हमने रखे हैं उन दोनों के बारे में सही से पता चल सके तो चलिए एक काउंट डॉन स्टार्ट करते हैं दोस्तों चाओ चाओ ये डॉक्स अपने बड़े बालों के कारण दिखने में तो बहुत प्यारे लगते हैं मगर इनका दिमाग काफी अजीव होता है दोस्तों क्योंकि ये हमेशा अपने मालिक से अटेंशन पाना चाते हैं ऐसा ना होने पर या फिर कोई खत्रा देखने पर ये अचानक से बेकाबू हो जाते हैं हाला कि ये अपने मालिक को तो कोई नुकसान नहीं पहुचाते हैं मगर अन्जान आदमी के लिए काफी बड़ा खत्र साभित हो सकते हैं इनकी हाइट 57 सेंटीमीटर तक हो सकती है और वजन भी इनका 35 किलो तक बढ़ सकता है दसवे नंबर पे आता है हमारा जर्मन सेफर डॉक ये डॉक ब्रेट काफी ज़्यादा समझदार और फुर्तिली होती है ये आम तोर पर सांथी रहते हैं पर अपने या अपने मालिक पे खत्र मैंसूस होने पर काफी ज़्यादा हमला वर हो जाते हैं इन डॉक्स की हाइट 65 सेंटीमीटर और वेट 40 से 45 किलो तक हो सकता है हमारे नवे नंबर पे आती है डॉबर मैं डॉक ब्रेट ये डॉक ब्रेट अपने मालिक के लिए काफी ज़्यादा वफादार होती है हाला कि ये दूसरों पे और कभी-कभी तो अपने मालिक पे भी हमला कर देते हैं लेकिन ऐसा सिर्फ मालिक की गलत देख रेक कर नतीजा होता है अगर इन्हें सही से पाला जाए और अच्छे तरीके से ट्रेनिंग दी जाए तो अपने मालिक और आसपास के लोगों से काफी अच्छे तरीके से रहते हैं इनकी हाइट सत्तर सेंटीमीटर और वजन तीर से लिके 35 किलो तक हो सकता है ये अपने मालिक को बचाने के लिए किसी से भी लड़ने को तयार रहते हैं आठवे नंबर पे हैं राटबिलर डॉग दोस्तों ये डॉग ब्रीट काफी ज़्यादा हैवी और मस्कुलर होती है इसके जबडों में किसी और डॉग के मुकाबले काफी ज़्यादा ताकत होती है ये काफी खुंखार और ताकतवर डॉग होते हैं ये डॉग कितना खुंखार है इस बात का अंदाजा आप इससे ही लगा सकते हैं इस अकेले डॉक के कारण ही दुनिया भर में सैक्रों लोगों की जान चली गई। इनकी हाइट 67 सेंटीमीटर और वेट 55 केजी तक हो सकता है। हमाई साथवे नंबर पे है डॉग और जेंटीनों। बहुत ही जादा खतरनाक, ताकदवर और अग्रेसिव डॉग ब्रेट्स में इनका नाम टॉप पे आता है। लेकिन इस डॉग को अच्छे तरीके से ट्रेनिंग देने और सुसलाइज करने पर ये काफी जादा अच्छे फैमिली डॉग साबित होते हैं। ये काफी समझदार डॉग्स होते हैं, इसलिए इन्हें कई सारे देश अपनी पुलिस बेहुस्ता में भी इस्तेमाल करते हैं, हाला कि कई देशों में ये बैन भी हो चुके हैं। ये इतने जादा खतरनाक होते हैं कि एक जंगली सुवर को आसानी से अकेले ही मार सकते हैं। इनकी हाइट 70 cm और वजन लगबाग 50 kg तक हो सकता है। हमारी अगली डॉग ब्रीट का नाम है बुल मैश्टिफ। दोस्तों वैसे तो दिखने में ये काफी जादा खतरनाक और बड़े होते हैं। मगर इन्हें आप अपने छोटे घरों और अपने बच्चों के साथ भी आसानी से दख सकते हैं। ये आपको या आपके फैमिली को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाएंगे। हाला कि अपने ओनर और फैमिली को बचाने के लिए ये डॉक्स किसी भी खतरे से लड़ सकते हैं। इन्हें बच्चपन से ही ट्रेनिंग देना और सुसलाइश करना काफी ज़्यदा जरूरी होता है। तब ही आप इतने बड़े साइश के डॉक को आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे वरना ये काफी ज़्यदा बेकावू हो सकते हैं। इनकी हाइट 28 इंच तक हो सकती है और वजन भी इनका 60 से लेके 70 किलो तक हो सकता है जो की काफी ज़्यदा है दोस्तों। हमारी लिस्ट में पांचवे नमबर पर जो डॉक सामिल है वो है पिटबुल। ये डॉक्स वैसे तो ज्यादा खतरनाक नहीं होते। मगर इन्हें ट्रेनिंग कर दे पाना काफी ज्यादा कठिन होता है और गुस्ता भी बहुत जल्दी हो जाते हैं। जिसके कारण ये किसी पे भी अचानक से हमदा कर देते हैं। इन्हें आप वैसे तो अगर सही से ट्रेनिंग देते हैं और सोसलाइस करते हैं तो आप इन्हें अपने बच्चों के साथ भी रख सकते हैं। ये अपने फैमिली और ओनर के प्रते काफी जादा लॉयल डॉइल डॉइल डॉइड होती है। ये डॉइड इतनी जादा खतरनाक है कि इसने अकेले ही हजारों लोगों की जान ले ली है जुनिया में। इसलिए अगर इसे आप पालते हैं तो काफी जादा आपको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी और अच्छे से सोसलाइज करना पड़ेगा। वरना ये आपके लिए नुक्सान दायक हो सकते हैं। इनकी हाइट 50 cm और वजन इनका 25-30 kg तक हो सकता है। हमाई लिष्ट के चौथे नंबर पे डॉग आता है प्रिसा कैनार यू। ये डॉग काफी ज़्यादा सकतिसाली होते हैं जिसके करण इन्हें अपनी एनरजी एक्सरसाइज करके रिलीस करनी पड़ती है। वरना ये काफी ज़्यादा अग्रसी हो जाते हैं जिसके करण ये किसी पे भी अचानक से हमला बोल देते हैं। ये डॉग्स आसानी से एक भेड़िये का सिकार कर सकते हैं। इन्हें बहुत सार देशों में बैन किया गया है जैसे UK और अमेरिका। इसलिए अगर आप ये डॉग्स ब्रेट रखना चाहते हैं तो इसलिए आपके पास एक बड़ा घर या फिर फार्म जैसी जगह हो तो काफी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इनका बज़न 60 किलो तक और इनकी हाइट 17 सेंटीमीटर तक बढ़ सकती है। हमारी लिस्ट में तीसे नमबर पर सामिल है कोकेशियन सेफर्ड डॉग्स दोस्तों ये डॉग्स ज़्यादा अग्रेस्व नहीं होते हैं मगर अपने ताकदवर और बड़े सरीर के कारण किसी को भी आसानी से काफी ज़्यादा नुकसान पहुचा सकते हैं और ये बेड़ जब्त किया जा सकता है और आप पे काफी बड़ा जुर्माना भी लग सकता है इनकी उचाई 95 सेंटीमीटर से लेके 105 सेंटीमीटर तक हो सकती है और इनका वजन भी लगबग 95 किलो तक बढ़ सकता जो की बहुत ज़्यादा है दोस्तों हमारी लिष्ट में तीसे नंबर पे डॉग आता है नैपोलियन मैस्टिफ ये डॉग्स अपने एरिया को लेकर काफी ज़्यादा समवेदन सील होते हैं जिसके करण अगर इनके एरिया में कोई दूसा डॉग या फिर इनसान आ जाये तो उसे गुस पैटिया समझ कर ये ये कभी कदार बेकाबू होकर अपने मालिक पे भी हमला कर देते हैं इनकी हाइट 30 इंच और वजन 60 किलोग्राम तक हो सकता है दोस्तों आप सभी का इंतजार खत्म होता है ये बात जानने के लिए कि हमारे पहले नंबर पे कौन सी दो डॉग ब्रेट्स सामिल है तो जो पह खतरनाक कौन है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कांगर डॉग की दोस्तों ये डॉग ब्रेट वैसे तो ज्यादा अग्रेसिव नहीं होती है लेकिन अपने विशाल औ और ताकतवर सरीर के कारण बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाती है और दोस्तों इस डॉग का बाइट फोर्स भी बहुत ज्यादा होता लगबख 650 PSI जो की एक सेर के बाइट फोर्स यानी लगबख 500 PSI से भी बहुत ज्यादा है इसलिए ये काफी ज्यादा खतरनाक हो जाते है हाला कि ये अपने family और owner के पती काफी ज़्यादा वफादार होते हैं मगर अपने उपर या फिर अपने मालिक के उपर कोई भी खत्रा महसूस करने पर ये किसी से भी लड़ने को तयार हो सकते हैं अगर आप इतने बड़े dog को अपने घर में रखना चाहते हैं इसके लिए आपका घर काफी ज़्यादा बड़ा होना चाहिए और इस dog खरीदने के लिए भी आपको काफी बड़ी कीमत चुकानी पर सकती है इन्हें काफी ज़्यादा आसानी से ट्रेनिंग दी जा सकती है और सुसलाइस किया जा सकता है और इस बच्चों के साथ भी काफी आसानी से रह सकते हैं इसलिए इन्हें घर में रखने में और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है कांगल डॉक की हाइड लगबग 85 सेंटी मीटर तक हो सकती है और इनका वजन भी 90 किलोगराम तक हो सकता है इन डॉक्स का मुकाबला केवल और केवल तिबतन मैश्टिफ डॉग ही कर सकता है इसलिए मैंने इन दोनों ही डॉक्स को एक साथ रखा है चलिए दोस्तों अब बात करते हैं तिबतन मैश्टिफ की तिब्रतन मैस्टिप डॉग जो होते हैं ये काफी ज़्यादा बड़े बाल और बड़े शरीर के करण इग्णम सेर जैसे लगते हैं हाला कि ये बहुत प्यारे भी लगते हैं मागर आप इनकी शकल पर मत जाईएगा क्योंकि ये काफी ज़्यादा खतरनाग डॉग ब्रेट् या फिर ना पसंद जानुवर पर भी हमला करने से बिल्कुल नहीं डरते दोस्तों इसलिए आप अगर इनसे गोले मिले हुए नहीं है तो इनके पास कता ही न जाईए वरना ये आपके लिए काफी बड़ा खत्रा साबित हो सकते हैं इनकी ताकत का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि अगर दो तिप बतन में एक साथ मिल जाएं तो फिर एक वैस सेर का भी सिकार कर सकते हैं इनकी हाइट 35 संटीमीटर और वजन इनका 65 किलो तक बढ़ सकता है जो की बहुत जादा होता है इसलिए काफी खतरनाक हो जाते हैं तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो यहीं पर खत्म होती है आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छे लगी होगी और अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो लाइक कर दीजे धन्यवाद